कि चीन को भारतीय जमीन सौंपी जा रही है। लद्दाख में लगातार चीन घुसता जा रहा है। भारतीय चरवाहों को चीन उनकी ही जमीन से भगा रहा है। पहले एक वीडियो सामने आई थी जिसमें चीन के सैनिक भारतीय चरवाहों को लद्दाख में आने जाने से रोक रहे थे, लेकिन चरवाहों ने चीन के सैनिकों का डटकर मुकाबला किया था। जबकि जिस सरकार को प्रधानमंत्री मोदी को डटकर मुकाबला करना चाहिए था, वो पीछे हटकर वाहवाही लूट रहे थे। लेकिन अब फिर एक बार सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें बताया जा रहा है कि कैसे 4000 स्क्वायर किलोमीटर की भारतीय जमीन चीनियों को सौंप दी जा रही है, लेकिन उसकी चर्चा कहीं भी नहीं हो रही है। बल्कि जो लोग सरकार से चीन को लाल आंख दिखाने की बात कर रहे हैं, बीजेपी से भारतीय जमीन को बचाने की बात कर रहे हैं, उन्हें देशद्रोही बताया जा रहा है, उन्हें धमकियां दी जा रही हैं। जो लोग चीन की चालबाजियों को बता रहे हैं वो तो सम्मान के हकदार हैं, लेकिन यहाँ बात सिर्फ चीन की चालबाजी की नहीं है, बल्कि बीजेपी सरकार कितनी नाकाम है इसकी भी बात है। क्योंकि सरकार नाकाम है जब तो चीन भारत के सरहदों में घुसता जा रहा है। लेकिन अगर कोई बोल रहा है कि लद्दाख को बचा लो तो उसे देशद्रोही बोला जा रहा है। मतलब सच बोलने वाले को देशद्रोही बोला जा रहा है। और अभी कोई झूठ बोल दे कि मोदी जी ने तो चीन को करारा जवाब दे दिया, तो हमारा गोदी मीडिया तारीफ करते करते नहीं थकेगा। लेकिन जब सरकार की नाकामी को कोई उठा रहा है, बीजेपी की सच्चाई को दिखा रहा है, तो मीडिया खामोश बैठा है ताकि मालिक की असलियत किसी को पता न चल जाए। दरअसल सोशल मीडिया पर जाने माने क्लाइमेट एक्टिविस्ट sonam wangchuk की एक वीडियो वायरल हो रही है। sonam wangchuk कई दिनों से कंपकपाती हुई ठंड में बाहर बैठकर लद्दाख को बचाने की मांग कर रहे हैं, लेकिन ना तो सरकार सुन पा रही है और ना ही मीडिया के कैमरे sonam wangchuk तक पहुंच पा रहे हैं। लेकिन आपको हम sonam wangchuk की वो वीडियो जरूर दिखाते हैं जिसमें वो सरकार की नाकामियों को उजागर कर रहे हैं। इस वीडियो में sonam wangchuk बोल रहे हैं कि चीन अपना अतिक्रमण दशकों से बढ़ाता जा रहा है और हाल के दिनों में ये बहुत ज्यादा हो गया है, लेकिन ये सब छुपाया जा रहा है। एक तरफ इतनी पीड़ा है इन चरवाहा समुदायों की कि ये लोग आह तक भी नहीं कर पा रहे हैं। अगर वो कहें कि हमारी जमीन गई है, हमारी जमीनों को बचा नहीं पाया कोई भी, तो उन्हें कभी देशद्रोही कहा जा रहा है, कभी उन्हें धमकियां दी जा रही हैं। जब हमने लोगों से कहा कि हम बॉर्डर की तरफ मार्च करेंगे तो कितने लोगों ने हमसे कहा कि हम देशद्रोही हैं। मतलब हम आह भी भर लें तो हो जाते हैं बदनाम, और वो कत्ल भी कर लें तो चर्चा नहीं होती। हम पर जो जुल्म हो रहा है अगर उस पर हम आह भी कर लें तो देशद्रोही हो जाते हैं। जो 4000 स्क्वायर किलोमीटर चीनियों को सौंप दे उसकी चर्चा भी नहीं हो रही है। मतलब 4000 स्क्वायर किलोमीटर चीन को दे दी जा रही है, जिसकी वजह से लद्दाख के चरवाहे रोजी रोटी पर उनकी बनाई है। लेकिन अगर फिर भी वो लोग आवाज उठा रहे हैं, संरक्षण की मांग कर रहे हैं, तो वो देशद्रोही हो जाते हैं, उन्हें धमकियां दी जा रही हैं। दोस्तों, इतने बड़े आरोप, इतने गंभीर बातें वो इंसान उठा रहे हैं जिन्हें रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिल चुका है, मशहूर क्लाइमेट एक्टिविस्ट हैं, वांगचुक को दर्जनों पुरस्कार मिल चुके हैं। वांगचुक पिछले कई दिनों से कपा देने वाली ठंड में चीख चीख कर कह रहे हैं कि चीन लद्दाख में उत्तर से हमारी जमीन पर कब्जा कर रहा है, लेकिन सरकार के कान पर जूं तक नहीं रह पा रही है। ऊपर से हकीकत दिखाने पर देशद्रोही जरूर बताया जा रहा है। अब सवाल ये उठा है कि कहाँ है लाल आंख दिखाने वाले मोदी जी? क्यों वो चीन को लाल आंख अब नहीं दिखा पा रहे हैं? कहाँ है सरकार की गोद में खेलने वाला गोदी मीडिया? क्यों बीजेपी की असलियत को वो नहीं दिखा पा रहा है? कहाँ है वो सारे के सारे अंधभक्त जो चीन को लेकर कुछ नहीं बोल पा रहे हैं? कितने अफसोस की बात है ना, sonam wangchuk जैसे लोग लद्दाख को बचाने की मांग कर रहे हैं, लेकिन उन्हें देशद्रोही कहा जा रहा है, जबकि जो लोग देश का सत्यानाश कर रहे हैं उनकी वाहवाही जरूर की जा रही है। बोला जा रहा है कि उनका तो दुनिया में डंका बज रहा है, लेकिन बीजेपी की हकीकत यह है जो sonam wangchuk बोल रहे हैं, जिसे बीजेपी और मीडिया छुपाने की खूब कोशिश कर रहा है। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है इस मुद्दे पर? हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।